आज की वीडियो बताने जा रहा हूं आप जब भी अपनी वेबसाइट को एडसेंस के लिए अपलाई करते हैं तो एडसेंस बार-बार आपकी साइट को रिजाट कर देता है और एक रीजन पकड़ा देता है कि वैल्यूवल इंवेंटरी टेंपलेट पेज वैल्यूवल बता दूं कि यह वैल्यूवल इंवेंटरी नॉन सेल कंटेंट होता क्या और यह क्यों आता है देखिए इसका बहुत सिंपल सा लोग्री के मैं आपको बता दो इसका पंड़ा क्या है आप समझ लिए धियान से ठीक है वीडियो पुरा अप्रवाल अगर चाहिए तो देखि डॉट कम यह वीडियो और यहां पे आप मेर को जड़ा यह बताए कि कोई भी यहां पे नॉन सेल कॉंटेंट आपको देखने को मिल रहा है या नहीं तो नहीं ठीक है क्योंकि जितने भी है लोगों की हैल्फ के लिए मैंने बना ने रखें बना रखें इन्फोर्मेशन में सेल किया हो गया जैसे कि आप देख सकते हैं सिर्दाद का उपाय जस्ट मैंने यह लगा रखा क्योंकि मेरे निस से रिलेटेट भी नहीं है ठीक है मुझे जिस्ट अप्रवल लिने से मतलब था क्यों कि अगर मैं साइरे वाला कॉंटेंट देता तो यही मुझे आता है ठीक यह आपको फ्यूचर में यूज करने के लिए बोला था अटसे अप्रोब लेगे लिए को लोगों ने गलत समझ लिया देखो इसे हम बैक अप ले लेंगे और बैक अप लेने के बाद बहुत सार लोगों क्या हो का मैं समझता हूँ जैसे कि बैक अप कॉंटेंट का लिए अपने बैक निव बनाया तो उसने सुना कि या इस पर अप्रोब मेरे को मिल चुका है तो यह यतने भी कॉंटेंट सार रही यूजिक है इसे मैं बैकर ले लेता हूं नेक्स्ट टाइम मुझे काम आया ठीक है तो वो लोगों ने क्या क्या हो सारा सारा कॉंटेंट बैक ताकि अप्रोब मिल जाए और फिर बना के उन्होंने मान के चली जैसे कि सायरी बैस डोटको में मैंने इस पर लगा दिया 10 कॉंटेंट ठीक है और अप्लाई किया तो मुझे यह यह नों सिल कॉंटेंट का रिजन रिजन आ गया है हाला कि अप्रोब नहीं मिला गिता है रि जलती करते हैं और बताते हैं कि हमने यूनिक कॉंटेंट लिखा तो ऐसा कुछ नहीं होता यार मैं समझ सकता हूं आपकी बात हो कि आपको जल्दी आर्नी करना है आप प्रेट नहीं कर सकते जाला है पेसंट रगना नहीं चाहता आज कोई भी बट यह जूरू है आपको इस है क्योंकि यह हम अभी परकोफेसे से ऑफ पर करते हैं यह बनाने में कारां कि सब्सक्राइब करते हैं इसलिए मैं यहां बैठां को बताने के लिए बात को पहले वीडियो देख लो तो देखी आपको कहीं से crane cake sleeping कोपी करा होती है और आगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपमें टाइम को बड़बाद करती है ठीक है ना कि किसी और का आपके इसमें घाटा होता है किसी कुछ नहीं जाता तो आपको करना किया है जैसे यार 15 पोस्ट लिखने में कितने आपता टाइम देना है चाहिए वह नहीं वेबसाइड हो एक पुरानी हो तब फोटी जांब आपको यहां पर दिखा दूँ है वाली वेबसाइड यहां पर ठीक है जो कि टेंपलेट पेज का इसमें तो देख सकतो यहां पर एक लडगे ने क्या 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 करना है और यहां पर ले लिया और यहां पर आपको आडड देखने को मिल रही होगी ठीक है टेंपलेट पेज का जो टेंपलेट पेज इसु आता है यहां आप सौंच रहो गया कि यह ब्लोगर कर टेंपलेट में युज़ कि यह जो लोग वर्डप्रेस यूज करते उनको भी आ रहा टेंपलेट पेज का मतलग यह होता है कि आपने वेबसाइट बनाई है वह फुली कस्टोबाज नहीं हुए ठीक है अब उसमें अपने अच्छे से मतलब हाफ है मतलब अंडर कर सकते हैं बोलते नहीं सेम लाइक उसकी तरह है तो आपको यहां पर कुछ काम करना होगा आपन प्रोड़ कैसे करवाना है मैं इद्धुदर की फालतों बाते नहीं कर रहा हूं जो भी है आपके नोलेज करने के लिए बता रहा हूं जो डू है और जो आपको करना चाहिए देख से तेरी कुमेंट और इन चोतियों नहीं बता रहा है कि क्यों रिजेक्ट वराइस का सल्य का सब्सक्राइब नहीं बता है इनकी मां की गाली देने का मनकर रहा है को ही रैंड के अपर मेरे कुछ रिजें नहीं बता थे ठीक है यहां पर तो सेम् प्रोब्लम में बहुत साथ है लोगों को आ रहा है यहां पर यहां पर भी साब-साब लिखा गया है कि हाई-quality वेजी यहां पर जैसे कि यह वेबसाइट है इसमें न्यूजपर लगा हुआ है फुड़ा कस्टमाइज है तो इस वेबसाइट के लिए अपला है तो मुझे आने वाला नहीं है नहीं नॉंसिल कॉंटेंट का और यह की वारे मुझे अप्रूपर मिल जाएगा इसका मैं लाइफ व् जब भी मैं कोई वेबसाइट का अपरूपर लेता हूं तो आपके सामें में सेर करता हूं लाइब बताता हूं तांकि आपको से मोटीवेट मिलेगी कैसे अपरूपर मिलता है आप भी सीखे कुछ जानने को मेरे लियां 3-8 व्यवाइफ से आर्निंग होती है बोछ ज़्या पांसो वट लिख लिए कोई बड़ी बात ने इसमें आप अराम से लिख सकते हैं बस आपको कितना लगेगा आदा घंटा लगे एक आटिकल लिखने में अगर पांसो वट का भी लिखे तो आपका इप करते कि आपके दिमांग में आइडिया हो तो आप एक दिन में पांच छ लिख लेंगे बस आईडिया आपको काम करना है पहले चूज कर लेना है आप लिखना यह दिन में कम्प्लेट करना है उसके बद लगातार काम काम सुरुण कीजिए और आपके पास हंड्रेड पोट से होना चाहिए जो आप लिख रे तभी आप जल से जल्ब भीस आर्टिक पर जैसे कि मैं आने किया था साथ का इस वर्सनेट आप जा कर देख भी सकते कैसे कस्टमाइज है वर्डप्रेस पे तो आधर वाइस आप बलोगर पर आपको बताऊंगा कि कौन सा थीम यूज करना चाहिए आपको इस्तेमाल करना चाहिए बलोगर जो बैस्ट है और जल्दी आपको कोई भी टैंट सानी होने वाली है अंडेट पर मिल जाएगा बस करते कि आप किस तरह से क्रस्टमाज करते कैसे काम करते समझगे तो गूगल पर जाके मैं आपको दिखा तो मिनिमा कलर मैक थे रिए कि इसे कैसे डाउनलोड करना है तो यार इसकी आपको जाना है और आपको बड़ी प्रोब्लम होते हैं आपके लिए इस्ट्राग्रम पर मैसेज करो जाओ जल्दी से मैं रिप्लाइब देता हूं किसी को भी नराज नहीं करता हूं आपको रिप्लाइब तो ज़रू नहीं आना है तो यह रहा मेरा कॉंटाइन यह मैंने खुद से लिखा जैसे कि आप देख सकते हैं कहीं से भी कुछ चकड़ी नहीं है बलोगर की बात कर रहा हूं मैं देखो जो लोग बोलते हैं नॉन सिर्कॉंटेंट लंड मेरा इस कुछ भी नहीं आएगा देखो यह से दियान से लिए मैं आपकी ज्यादा ज्यादा है करता हूं और सही जानकर देता हूं चाहिए वीडियो कितनी भी लंबी हो बड़ा आप लोग देखते नहीं तो यह मैं क्या करो तो दोस्तों पस आज के लिए मुझे वीडियो पसंद की वीडियो अच्छे लागत वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मैं तो आप से अगले वीडियों बाता है थैंक्स वोचिंग इस्टे ट्यून और गुट बाई